Hello everyone, welcome to the channel Current Affairs By Ravi. और आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगी Lucent GK का निचोड़, यानी कि मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ टॉप 2500 क्वेश्चंस जो आपके ल्यूसेंट के जीके की है। और इन सभी वीडियोस के माध्यम से आपका जो पूरा ल्यूसेंट है वो कवर हो जाएगा। और यहाँ पर आपके लिए मैं कवर कर रही हूँ history, art and culture, polity, geography, economics, science, static GK का पोर्शन, साथ ही में कंप्यूटर और स्पोर्ट्स। तो ये सभी वीडियोस आपके सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको आप ज़रूर देखिएगा। और जितने भी पार्ट आपके हैं, यदि आप इन्हें एग्जाम से पहले देख लेते हैं तो 90% से ज़्यादा जो क्वेश्चन है आपको वो यहीं से देखने के लिए मिल जाएंगे। और आगे जो भी पार्ट आपके लिए आएंगे तो उनके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में देती चलूँगी। और इसका ऑलरेडी जो पार्ट 1 है ये अपलोड हो चुका है, आप इसको भी जाकर चेक कर सकते हैं। तो अब बिना देरी करे वीडियो को शुरू कर लेते हैं। और आज की सीरीज़ का जो मैं पहला क्वेश्चन डिस्कस करने वाली हूँ यह है आपका नालंदा विश्वविद्यालय को लेकर। तो देखिए यहाँ पर आपसे पूछा है कि भारत में नालंदा विश्वविद्यालय ये किस राज्य में स्थित है। तो नालंदा विश्वविद्यालय की बात करें तो ये स्थित है आपका बिहार में। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा कि नालंदा विश्वविद्यालय ये आपको भारत में देखने के लिए मिलेगा बिहार राज्य में। अब देखिए अगर हम बात करें बिहार की तो बिहार में खुद नालंदा नाम से एक जिला है, ये ध्यान रखिएगा। और इसका जो मुख्यालय आप कहें तो ये है इसका मुख्यालय बिहार शरीफ। और इसी नालंदा विश्वविद्यालय के नाम से प्रसिद्ध है ना ये, ये आपको देखने के लिए मिलेगा कहाँ पर, बिहार में। तो आप इसे याद रख सकते हैं कि नालंदा नाम का जिला ये है बिहार में, और बिहार में ही आपका क्या है, नालंदा विश्वविद्यालय, ठीक है। और ये भी माना जाता है कि विश्व के सबसे पुराने नालंदा विश्वविद्यालय के अवशेष आज भी जो है यहाँ पर मौजूद हैं। और इसमें दूर दूर से अलग अलग देशों से आते थे व्यक्ति पढ़ने के लिए। और ध्यान रखिएगा जो हमारे देश में हुए हैं गौतम बुद्ध और साथ ही में महावीर जी, ये भी कई बार यहाँ पर आ चुके हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा नालंदा विश्वविद्यालय ये है आपका कहाँ पर, बिहार में। याद रखने की सिंपल सी ट्रिक है कि बिहार में खुद नालंदा नाम से जिला है, इसीलिए नालंदा विश्वविद्यालय भी आपको देखने के लिए मिलेगा कहाँ पर, बिहार में। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो कि है भारत में अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा ये किसे कहते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपसे पूछा है कि Magna Carta of English education ये किसको कहा जाता है। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि जो वुड्स डिस्पैच है 1854 का, इसे ही कहा जाता है Magna Carta of English education, यानी कि वुड डिस्पैच को भारत में अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा ये कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछे तो डायरेक्टली आपको ध्यान रखना है। अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा ये है आपका 1854 का वुड्स डिस्पैच। इसको रिवर्स करके भी पूछ सकते हैं कि वुड्स डिस्पैच का संबंध किससे, तब भी आप ध्यान रखेंगे अंग्रेजी शिक्षा के मैग्ना कार्टा से इसका संबंध आपको देखने के लिए मिलता है।
ठीक है, अब इसको आ, मतलब इस जो इसके वुड्स डिस्पैच है इसके कुछ की फैक्टर आपको ध्यान रखने हैं, जैसे कि इसकी कुछ विशेषताएं थी, जैसे कि आप कहें कि स्थानीय भाषाओं में प्राथमिक शिक्षा को देना, इसके अलावा धर्मनिरपेक्ष शिक्षा को बढ़ावा देना, या फिर कॉलेज या फिर उच्च शिक्षा में अंग्रेजी माध्यम से, मतलब बेसिकली वो अंग्रेजी मीडियम को प्रमोट करना चाह रहे थे, क्योंकि उस टाइम पे जो ब्रिटिशर्स थे उनका कम्युनिकेशन प्रॉब्लम हो रही थी, तो इसीलिए वो उन लोगों ने सोचा कि क्यों ना भारत में हम अंग्रेजी शिक्षा को बढ़ावा दें ताकि उनके लिए भी कन्वीनियंट रहे और हमारे लिए भी कन्वीनियंट रहे कन्वीनियंट रहे कि वो लोग आपस में बात कर सकें। तो ऐसा करके आप याद रख सकते हैं कि अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा ये था वुड्स डिस्पैच, यानी कि 1854। और ये जो वुड्स हैं ये चार्ल्स वुड के नाम से एक व्यक्ति था जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी के नियंत्रण बोर्ड का अध्यक्ष था, तो वहीं से ये नाम बना वुड्स डिस्पैच। तो याद रहेगा 1854, ये इसका सही आंसर है, option number A. Next question है आपका कि भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है, यानी कि ऑर्डिनेंस को इशू करने की जो पावर है प्रेसिडेंट की, ये कौन से आर्टिकल में लिखी गई है? तो ध्यान रखिएगा ये है आर्टिकल 123 में, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वो इस क्वेश्चन का आपको यहाँ पर सही हो जाएगा कि कोई भी राष्ट्रपति जो है वो अध्यादेश जारी कर सकता है अंडर आर्टिकल 123। और आपको ये ध्यान रखना है कि राष्ट्रपति केवल तभी अध्यादेश जारी कर सकता है जब संसद के दोनों सदनों का सत्र ना चल रहा हो या फिर संसद के दोनों सदनों में से कोई भी सत्र ना चल रहा हो, क्योंकि संसद में दो सदन होते हैं, एक उच्च सदन एक निम्न सदन। यदि उनका सत्र नहीं चल रहा होता है तो उस कंडीशन में जो प्रेसिडेंट है वो ऑर्डिनेंस को इशू कर सकता है अंडर आर्टिकल 123। ठीक है, और इसकी जो अवधि होती है वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसकी जो मैक्सिमम टाइम पीरियड होता है वो होता है छः महीने, लेकिन छः महीने के बाद छः हफ्ते या फिर छः सप्ताह की अगर हम बात करें तो उसमें सरकार के द्वारा इसको पास कराना पड़ता है। तो ये ध्यान रखिएगा, मैक्सिमम टाइम आपको जो ऑप्शन में मिलेगा वो होगा आपका छः महीने। ठीक है, और ये तो हुई देखो राष्ट्रपति की बात। अगर आपसे वहीं पूछे राज्यपाल की शक्ति कौन से आर्टिकल में होती है ऑर्डिनेंस को इशू करने की, तो वो होती है आर्टिकल 213 में। ठीक है, तो दोनों थोड़ा रिजेंबल ही करते हैं, राष्ट्रपति है 123 और राज्यपाल तो ये है 213। अगला आपका क्वेश्चन आएगा, राष्ट्रपति के द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के सत्र शुरू होने के बाद ये कितने समय तक रखा जाना आवश्यक है? तो देखिए छः महीने तो इसका मैक्सिमम पीरियड होता है, लेकिन अगर संसद का सत्र जो है वो शुरू हो जाता है तो उसके बाद छः सप्ताह के अंदर इसको जो है वो पास कराना होता है। तो ध्यान रखिएगा कि अध्यादेश की अवधि केवल छः सप्ताह की होती है, जिसे केंद्र सरकार के द्वारा पास कराने के लिए राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है, लेकिन अध्यादेश को छः हफ्ते के भीतर फिर से संसद के पास वापस आ जाता है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर जो बी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है आपका, राष्ट्रपति शासन में राज्य का प्रमुख संच-, शासन संचालक ये कौन होता है? तो देखिए हमें पता है कि हमारे देश में तीन तरीके से इमरजेंसी को लग सकती है। एक इमरजेंसी आपकी होती है नेशनल इमरजेंसी, एक होती है आपकी प्रेसिडेंट रूल और एक होती है आपकी फाइनेंशियल इमरजेंसी। हालांकि फाइनेंशियल इमरजेंसी जिसको हम वित्तीय आपातकाल कहते हैं वो अभी तक भारत में नहीं लगा है। प्रेसिडेंट रूल ये कई बार लग चुका है। तो यही आपसे पूछा है कि जो राष्ट्रपति शासन है उस समय पे राज्य का जो प्रमुख होता है या फिर संचालक ये कौन होता है? तो ध्यान रखिएगा राज्य में जब आपातकाल लगता है यानी कि राष्ट्रपति शासन लगता है तो उस दौरान जो संचालक होता है राज्य का ये होता है राज्यपाल। तो ऑप्शन नंबर जो सी है ये आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। और इसका जिक्र ये कौन से आर्टिकल में है? तो ये आर्टिकल नंबर 356 में इसके बारे में बताया गया है। 352 में आपका लिखा हुआ है क्या? नेशनल इमरजेंसी यानी कि राष्ट्रीय आपातकाल। 356 में है आपका प्रेसिडेंट रूल और उसके बाद 360 में तो ये है आपका फाइनेंशियल इमरजेंसी। तो ये तीनों इंपॉर्टेंट है आपके लिए आर्टिकल, तो ये भी ध्यान रखिएगा। और ये भी ध्यान रखिएगा कि राष्ट्रपति शासन में जो राज्य का प्रमुख शास-, शासक होता है वो कौन होता है? वो होता है राज्यपाल। अगला क्वेश्चन है आपका, वीरभूमि ये किस व्यक्ति से संबंधित है? तो देखिए वीरभूमि की बात करें अगर हम, तो देखिए वीरभूमि की बात करें तो इसका संबंध है किससे? राजीव गांधी से। ऑप्शन नंबर ए ये आप यहाँ पर याद रखेंगे। अब इसको याद रखने की ट्रिक क्या है? तो आप ऐसे याद रखेंगे कि वीर कौन थे? राजीव। तो राजीव और वीर तो दोनों रिजेंबल कर रहे हैं। तो ध्यान रखिएगा कि जो हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी जी, उनकी समाधि स्थ-, स्थल का नाम क्या है? वीर भूमि। और ये आपको कहाँ देखने के लिए मिलेगा? तो नई दिल्ली में जो है ये, अ, समाधि स्थल बनाई हुई है, तो ये ध्यान रखिएगा नई दिल्ली में है, नाम है इसका वीर भूमि। वहीं बात करें इंदिरा गांधी के समाधि स्थल की तो इनका नाम है शक्ति स्थल। और महात्मा गांधी जी की बात करें तो इनके समाधि स्थल का नाम होता है राजघाट। तो ये सभी इन्फॉर्मेशन आप ध्यान रखेंगे। और वीर भूमि इसका संबंध है किससे? राजीव गांधी से, जो कि हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। फिर आपका अगला क्वेश्चन है, 1885 में कांग्रेस के पहले सत्र में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया? तो देखिए जो 1885 में कांग्रेस का पहला सत्र था उसमें जो है भा-, कितने भारतीयों ने पार्टिसिपेट किया था? तो ये थे टोटल 72 सदस्य। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। अब देखिए 1885 में जो आईएनसी है यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस, इसका गठन किया गया किसके द्वारा? ए ओ ह्यूम के द्वारा। 28 दिसंबर 1885 में पहली बार इसकी बैठक हुई कहाँ पर? बम्बई में। और बम्बई में कहाँ पर? गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज के हॉल में इसका आयोजन किया गया था। और इसमें पहले जो अध्यक्ष थे आईएनसी के, उनका नाम था क्या? डब्ल्यू सी बनर्जी। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कई बार बच्चे जो है ए ओ ह्यूम और डब्ल्यू सी बनर्जी में कंफ्यूज करते हैं, तो नहीं होना है। स्टैब्लिशमेंट जो की थी वो की थी ए ओ ह्यूम ने, लेकिन जो उसके अध्यक्ष बने थे, अ, पहले सत्र के, तो वो थे डब्ल्यू सी बनर्जी, जिनका पूरा नाम है व्योमेश चंद्र बनर्जी।
ठीक है, और इसमें ध्यान रखेंगे कि पहले सत्र में जो पार्टिसिपेंट थे वो कितने थे, वो थे 72, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। फिर आपका अगला क्वेश्चन है, भारत की स्थलीय सीमा ये कितने देशों के साथ जुड़ी हुई है? तो देखिए अगर हम बात करें स्थलीय सीमा की तो ये भारत की जुड़ी हुई है सात देशों के साथ में। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। अब देखिए वो सात देश कौन कौन से हैं, तो याद रखिए, याद रखिएगा, इधर आपका ये पाकिस्तान, ऊपर की तरफ ये छोटी सी बाउंड्री ये लगती है अफगानिस्तान से, फिर ये आपका बॉर्डर आता है चाइना का, उसके बाद है नेपाल का, फिर आपका भूटान, उसके बाद है म्यांमार, और नीचे की तरफ आपको देखने के लिए मिलेगा ये पूरा आपका बांग्लादेश। तो कितनी कंट्रीज हुई, एक यहाँ पर अफगानिस्तान दो, फिर है तीन, चार, पाँच, छः और सात। तो टोटल सात कंट्रीज हैं जो अपनी बाउंड्रीज को शेयर करती है। और कौन सी बाउंड्री, लैंड बाउंड्री। तो कितनी है, सात। सबसे लंबी सीमा ये साझा करता है कौन, ये करता है बांग्लादेश, चार हज़ार छियानवे पॉइंट समथिंग है। और उसके बाद में सबसे छोटी सीमा तो ये साझा करता है अफगानिस्तान, 106 किलोमीटर। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान रखेंगे, सात देश हैं जो अपनी स्थलीय सीमा को साझा करते हैं भारत के साथ में। इनको सीक्वेंस से याद रखिएगा, पाकिस्तान, फिर अफगानिस्तान, देन चाइना, नेपाल, उसके बाद भूटान, फिर म्यांमार एंड देन बांग्लादेश, क्योंकि कई बार इनको अरेंज करने के लिए भी आपके एग्जाम में पूछ लेते हैं। ठीक है, और सबसे लंबी सीमा ये लगती है बांग्लादेश के साथ में, और सबसे छोटी सीमा तो ये लगती है किसके साथ में, ये लगती है अफगानिस्तान के साथ में। अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय शिक्षा के ten plus two plus three आकार की सिफारिश ये किसने की थी? तो देखिए ten plus two plus three आकार की सिफारिश ये किसने की थी, तो ये की थी कोठारी आयोग ने। ऑप्शन नंबर जो ए है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए कोठारी आयोग ये बेसिकली 1964 से 66 के बीच का एक आयोग है और इसने भारतीय शिक्षा में दस प्लस दो प्लस तीन आकार की सिफारिश की थी। अब ये क्या है, देखिए आपने सुना होगा मैं टेन प्लस टू में हूँ, मैंने टेंथ क्वालिफाई किया, टेन प्लस टू है, तो टेन प्लस टू कुछ नहीं, यहाँ पे वो बात करें ट्वेल्थ क्लास की, और टेन प्लस टू आपने ट्वेल्थ कंप्लीट करी और उसके बाद तीन साल की आपकी ग्रेजुएशन। ठीक है, हालांकि जब नई एजुकेशन पॉलिसी आई है उसमें five three three plus four वाली नीति है, लेकिन अभी जो है आ, मतलब जो ये कोठारी आयोग है इसमें था ten plus two plus three. ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ये किसकी रिकमेंडेशन थी, तो ये थी कोठारी आयोग की, यानी कि ऑप्शन नंबर ए ये इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, विश्व में सर्वाधिक वर्षा ये कहाँ पर होती है? तो देखिए विश्व में सर्वाधिक वर्षा की अगर हम बात करें तो ये होती है मेघालय में, और मेघालय में भी कहाँ पे, मौसिनराम में। ऑप्शन नंबर जो सी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर क्यों होती है, तो यहाँ पर आपको तीन हिल्स दिख रही होंगी, गारो हिल्स, खासी हिल्स और जयंता हिल्स, और इन्हीं के ऊपर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा एक पठार।
ठीक है, अब इसमें क्या होता है कि जब मानसून आता है तो जब ये इधर से आएगा तो यहाँ पर वो ट्रैप हो जाता है, जैसे कि जयंता हिल पे टकराया, फिर ऊपर की तरफ क्या, फिर नीचे आएगा तो यहाँ पे फंस जाएगा, फिर ऊपर की तरफ, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, तो यहीं पर एक ट्रैप को ये ऐसे बना लेता है और यहीं पे ये ऐसे घूमता रहता है। मतलब कि जो मानसून आता है वो यहाँ पे यहाँ से बाहर नहीं जा पाता, जिसकी वजह से यहाँ पे साल भर जो है मैक्सिमम बारिश आपको देखने के लिए मिलती है। तो ध्यान रहेगा आपको कि गारो, खासी, जयंतिया और यहाँ पर एक प्लेट्यू है जो कि फनल शेप को क्रिएट करता है, जिसकी वजह से वहाँ पर अधिक बारिश होती है पूरे विश्व भर की। तो ऑप्शन नंबर सी ये आपका यहाँ पर ध्यान रखिएगा। और ये जो प्लेट्यू है इसका नाम है शिलोंग प्लेट्यू, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, सोलह जन महाजनपदों की सूची ये किसमें उपलब्ध है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपने सोलह महाजनपद पढ़े होंगे अपनी एंशिएंट हिस्ट्री में, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा महाजनपद होता है? ये होता है आपका मगध। और इसी के बाद से फिर शुरुआत होती है अलग अलग लाइक अशोका इन सब की। और इसी में आप ध्यान रखेंगे कि सोलह महाजनपद में सबसे स्ट्रॉन्ग, सबसे पावरफुल ये था आपका कौन सा? मगध। और इन सब सोलह जनपदों के बारे में या फिर आप कहें महाजनपद के बारे में ये कहाँ पर लिखा हुआ है? तो ये लिखा हुआ है अंगुत्तर निकाय में। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो आप यहाँ पर याद रखेंगे। तो देखिए बौद्ध जातक है अंगुत्तर निकाय, इसमें सोलह राज्यों या फिर आप कहें महाजनपदों का उल्लेख है, ठीक है, और ये ध्यान रखिएगा। और सबसे स्ट्रॉन्ग जो महाजनपद था इसका नाम था मगध। अगला क्वेश्चन है आपका, किसने इक्तादारी प्रथा ये चलाई थी? तो देखिए इक्तादारी प्रथा की बात करें तो ये चलाई थी किसने? इल्तुतमिश ने। ऑप्शन नंबर जो सी है वो इस क्वेश्चन का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। इल्तुतमिश कौन था? तो देखिए स्लेव डायनेस्टी में ये एक स्लेव थे, बाद में राजा बने, इनकी बेटी थी रजिया सुल्तान। ये पहली मुस्लिम शासिका थी या फिर आप कहें पहली शासिका ये कौन बनी थी? रजिया सुल्तान ही बनी थी, ठीक है, इन्हीं की बेटी थी ये बेसिकली। और इक्तादारी की शुरुआत ये किसने करी थी? ये की थी आपकी इल्तुतमिश ने, जो कि बिलोंग करते थे कहाँ से? ये करते थे स्लेव डायनेस्टी या फिर आप कहें गुलाम वंश से, जो कि दिल्ली सल्तनत का पार्ट था। अब देखिए इक्तादारी प्रथा ये होती क्या थी? तो इसमें जो साम्राज्य का विभाजन था ये छोटे छोटे इक्तों में किया हुआ था, जो वेतन के बदले रईसों या फिर अधिकारियों को सौंपा गया था, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा आप। अगला क्वेश्चन है आपका, लाख बख्श के नाम से जाने जाने वाला भारतीय शासक ये कौन सा था? तो देखिए लाख बख्श के नाम से जिसको हम जानते थे उनका नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। अब इनको लाख बख्श कहते क्यों थे? तो देखिए रटना नहीं है आपको, बस लॉजिक याद रखना है कि लाख बख्श कहने का रीज़न इनका ये था कि ये बड़े पैमाने पर लोगों को दान दिया करते थे, मतलब लाखों का दान तो ये ऐसे ही दे दिया करते थे, इसलिए वहाँ से इनका नाम पड़ा लाखों के दाता यानी कि लाख बख्श, ठीक है। तो इसीलिए लाख बख्श के नाम से हम जानते हैं किसको? कुतुबुद्दीन ऐबक को। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। कुतुबुद्दीन ऐबक की बात करें तो देखिए दिल्ली सल्तनत के पहले सुल्तान थे और इन्होंने स्थापना की थी किसकी? गुलाम वंश की, यानी कि स्लेव डायनेस्टी की, ठीक है।
तो गुलाम वंश के पहले शासक या फिर आप कहें पहले सुल्तान ये कौन थे? कुतुबुद्दीन ऐबक, और इन्हें ही जाना जाता था लाख बख्श के नाम से। और इन्होंने स्थापना कब की थी? तो 1206 में जब घोरी की हत्या कर दी गई थी तो उसके बाद में जो दिल्ली का सुल्तान घोषित किया गया था किसको? ऐबक को, जो कि गुलाम राजवंश के रूप में इसे बाद में मान्यता दी गई थी। तो इतना आपको ध्यान रखना है। और इसके अलावा जो है आप ध्यान रखेंगे कि ये बिलोंग करते थे गुलाम वंश से। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में गुलाम वंश के संस्थापक कौन थे? देखिए अगेन क्वेश्चन रिपीट हुआ है तो ध्यान रखिएगा, अभी डिस्कस किया आपके साथ में। 12 जून 1206 में कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा गुलाम वंश या फिर आप कहें स्लेव डायनेस्टी, इसकी शुरुआत की गई थी। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पे आपस आपका सही हो जाएगा। और कुतुबुद्दीन ऐबक तो इनकी राजधानी लाहौर थी, ये भी आप ध्यान रखेंगे। और पहली बार गुलाम वंश की संस्थापना या फिर आपके दिल्ली सल्तनत की स्थापना यहीं से हो गई थी। आ, इसमें आप ऐसे भी याद रख सकते हैं कि कुतुबुद्दीन ऐबक इन्होंने बनवाया या फिर नींव रखी लाल इसकी सॉरी कुतुब मीनार की, और कुतुब मीनार है लाल रंग का, ऐसे मतलब याद करने की ट्रिक मैं बता रही हूँ आपको। और लाल से आप याद रखोगे लाहौर को, ठीक है। आप ऐसे रिलेट करके पढ़िए तो आपको ये चीज़ें भी याद रहेंगी, ठीक है, कि कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम वंश का संस्थापक, बारह छः में स्थापना हुई थी और इन्होंने जो है वो कुतुब मीनार को बनवाया या फिर आपकी नींव रखी थी। हालांकि पूरा उसको बाद में किया गया था, लेकिन नींव रखी थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने, और कुतुब मीनार है लाल कलर का, तो राजधानी थी इसकी लाहौर। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नांकित में से निम्न दिल्ली का पहला तुगलक सुल्तान ये कौन था? तो देखिए तुगलक सुल्तान अगर हम बात करें दिल्ली का पहला, तो ये था गाजी मलिक, जिसको हम जानते हैं गयासुद्दीन तुगलक के नाम से। तो ऑप्शन जो क्वेश्चन नंबर ए है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा कि दिल्ली का पहला तुगलक सुल्तान ये थे गयासुद्दीन तुगलक, जिनको हम जानते हैं गाजी मलिक के नाम से, ऑप्शन नंबर ए। और इसी में तुगलक सुल्तान, तो इन्होंने किसकी एस्टेब्लिशमेंट की थी? तो तुगलक वंश की स्थापना ये किसने की थी? ये भी की थी गाजी मलिक ने। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में अंग्रेजों के शासन में प्रथम जनगणना ये किसके कार्यकाल में हुई थी? तो देखिए भारत में अंग्रेजों के समय में जो प्रथम जनगणना थी ये हुई थी लॉर्ड मेयो के टाइम में। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो इस क्वेश्चन का आपको ध्यान रखना है। देखिए 1869 से लेकर 1872 तक भारत के वायसराय ये थे लॉर्ड मेयो, और इन्हीं के समय में पहली बार जो है वो कार्य जनगणना ये करवाई गई थी। हालांकि नियमित रूप से तो बाद में हुई थी, लेकिन 1872 में जो है लॉर्ड मेयो के कार्यकाल के दौरान पे पहली पूर्ण जनगणना ये कराई गई थी।
और ये भी ध्यान रखिएगा कि जो जनगणना है वो हर दस वर्षों के बाद कराई जाती है। लास्ट जो सेंसस आया था वो 2011 में आया था, अभी आना था लेकिन सेंसस नहीं हो पाया बिकॉज ऑफ कोविड और कई सारे फैक्टर्स। तो अभी हम होप करते हैं कि जल्दी ही डाटा रिलीज़ होगा। और अभी जो है कास्ट सेंसस करवाए किसने, बिहार ने, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है आपका, किस महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है? तो देखिए एटलस पर्वत की बात करें तो ये आपको देखने के लिए मिलेगा अफ्रीका महाद्वीप में, ऑप्शन नंबर ए, ये इस क्वेश्चन का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। एशिया में बात करें तो आपको देखने के लिए मिलेगा माउंट एवरेस्ट। इसके अलावा अगर हम बात करें माउंट डेनाली काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उत्तरी अमेरिका में देखने के लिए मिलेगा। एल्ब्रुस की अगर हम बात करें तो ये यूरोप में देखने के लिए मिलेगा आपको। और ऑस्ट्रेलिया में क्या कौन सा पर्वत है सबसे ऊंचा, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। मैंने कई बार आपके आपके साथ ये चीज़ डिस्कस की है ज्योग्राफी की सीरीज़ में, ठीक है। तो आप बताइएगा कि ऑस्ट्रेलिया का सबसे ऊंचा महाद्वीप या सॉरी ऑस्ट्रेलिया का सबसे ऊंचा चोटी ये कौन सी है? तो यहाँ पे आपसे पूछा एटलस पर्वत के बारे में, तो ये है आपका कहाँ, अफ्रीका में। अगला क्वेश्चन है आपका, अठारह सौ बानवे के भारतीय परिषद संशोधन के नाम को किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए 1892 के भारत भारतीय परिषद संशोधन के नाम से भी जाना जाता है किसको, लॉर्ड क्रॉस का अधिनियम। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इस अधिनियम को भारत में संसदीय लोकतंत्र की शुरुआत के रूप में देख सकते हैं और इसको हम किसके नाम से जानते हैं, इसको लॉर्ड क्रॉस अधिनियम के नाम से भी जाना जाता है। अब इसमें क्या था, 1892 का जो ये संशोधन था इसमें बेसिकली ब्रिटिश संसद में पारित सुधार मुख्य रूप से भारतीय विधान परिषद की शक्तियाँ, जिम्मेदारियों और संविधान से संबंधित है। और इसका जो दूसरा नाम है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, लॉर्ड क्रॉस का अधिनियम। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन पहले एक क्रांतिकारी थे जो बाद में एक योगी और दार्शनिक बन गए थे? तो ध्यान रखिएगा ये है आपके अरबिंदो घोष, यानी कि option number D. Aurobindo Ghosh की बात करें तो ये एक भारतीय दार्शनिक, योगी, गुरु, कवि या फिर आपके राष्ट्रवादी थे। वे ब्रिटिश शासन में स्वतंत्रता के लिए भारतीय आंदोलन में शामिल हुए थे, लेकिन बाद में 1910 तक इनका ये सफ़र था। ये काफ़ी एक बहुत ही प्रभावशाली नेता के रूप में ये थे, लेकिन बाद में इन्होंने जो है इनका दृष्टिकोण ये चेंज हुआ और बाद में ये एक दार्शनिक बन गए थे। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन विश्व की सबसे बड़ी झील है? तो देखिए विश्व की सबसे बड़ी झील की अगर हम बात करें तो ये है आपका कैस्पियन सागर। ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, मोहनजोदारो का स्थानीय नाम क्या है? तो देखिए मोहनजोदारो की अगर हम बात करें तो इसका जो स्थानीय नाम है या फिर आप कहें लोकल नाम, तो इसको हम जानते हैं मर्तकों का टीले के नाम से। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, यानी कि मृत व्यक्तियों का टीला, इसकी संज्ञा ये दी गई है किसको, मोहनजोदारो को।
अगला क्वेश्चन है आपका, पंजाब के निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण नदी ये कौन सी है? तो देखिए पंजाब के निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण नदी ये है आपकी सिंधु नदी। ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अब देखिए पंजाब, पंजाब को हम किस नाम से जानते हैं? पांच नदियों का संगम। और वो पांच नदी कौन कौन सी है? तो ये आपकी झेलम, चिनाब, रावी, व्यास और सतलज। इन्हीं पांच नदियों का प्रांत ये कहा जाता है क्या? पंजाब। और पंजाब का नामकरण ये फारसी के दो शब्दों से हुआ है। पंच का अर्थ होता है पांच और आब का अर्थ होता है जल, इसलिए पंजाब यानी कि पांच जल या फिर आपके पांच स्ट्रीम। तो वैसे यहाँ से निकला क्या क्या आपका झेलम हुआ एक, चिनाब हुआ, रावी हुआ, व्यास हुआ और सतलज हुआ। लेकिन निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका ये निभाती है सिंधु नदी, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी नदी विंध्य या तथा सतपुड़ा श्रृंखला के मध्य से होकर गुजरती है? तो देखिए विंध्य और सतपुड़ा के पर्वत श्रृंखला के बीच में से जो नदी होकर गुजरती है इसका नाम है नर्मदा नदी। ऑप्शन नंबर जो ए है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी ये कौन सी है? तो देखिए अगर हम बात करें पेनिनसुलर इंडिया की लार्जेस्ट रिवर तो इसका नाम है गोदावरी। ऑप्शन नंबर जो बी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए इसको हम दक्षिण गंगा के नाम से भी जानते हैं। देखिए वैसे तो ओवरऑल सबसे बड़ी नदी आप कहें अगर हम तो भारत में कौन सी है? गंगा है सबसे बड़ी नदी, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें प्रायद्वीपीय भारत में तो ये है कौन? गोदावरी। और गोदावरी ये आ, मतलब जो गंगा की तरह काफ़ी बड़ी चौड़ी इस तरीके से है, तो इसीलिए इसको हमने संज्ञा दे दी किसकी? दक्षिण भारत की गंगा के नाम से। और ये ध्यान रखिएगा कि ये पश्चिमी घाट में जो त्र्यंबकर पहाड़ी है वहाँ से निकलती है और महाराष्ट्र के नासिक जिले से गुजरती हुई फाइनली बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है, ठीक है। इतना आपको ध्यान रखना है। इसको दक्षिण गंगा के नाम से भी जानते हैं। और ये कहाँ पर है? ये है आपकी पश्चिमी घाट में त्र्यंबक पहाड़ी से निकलकर महाराष्ट्र के नासिक से होती हुई बंगाल की खाड़ी तक इसका सफ़र ये चलता है। अगला क्वेश्चन है आपका, इनमें से कौन सी नदी कच्छ के रन में समाहित होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सी ऐसी नदी है जो कच्छ के रन में समाहित हो जाती है। तो इसका सही आंसर है क्या? लूनी नदी। ऑप्शन नंबर जो सी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अब इसमें कुछ फैक्ट आपको ध्यान रखने हैं कि ये जो लूनी नदी है वो कच्छ के रन में गिरती है, पहली बात। इसके अलावा कि जो लूनी लूनी नदी है ये नदी अरावली रेंज की पुष्कर घाटी से निकलती है और थार रेगिस्तान की सबसे बड़ी नदी के नाम से भी इसको हम जानते हैं। और ये नदी राजस्थान और गुजरात से होकर बहती है और फाइनली जो है वो गुजरात के कच्छ के रन में गिर जाती है। और लूनी को हम लवन नदी के नाम से भी जानते हैं।
अगला क्वेश्चन है आपका, भागीरथी और अलकनंदा गंगा में कहाँ पर मिलती हैं? तो देखिए भागीरथी और अलकनंदा की बात करें तो ये मिलती हैं देवप्रयाग में। ऑप्शन नंबर जो डी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा कि जो देवप्रयाग है वो पंचप्रयाग की सूची में से एक है, जहाँ पर अलकनंदा और भागीरथी की पवित्र धाराएं ये आपस में मिलती हैं और उसके बाद जो नदी है वो गंगा इसको कहा जाता है। और देवप्रयाग के प्रमुख स्थलों में से एक रघुनाथ जी का पवित्र मंदिर भी यहाँ पर, मतलब पवित्र मंदिर भी यहाँ पर स्थित है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। और जो मैंने आपको बताया पांच प्रयाग या फिर पंच प्रयाग, तो उसमें आपके जैसे कि आपका आएगा विष्णु प्रयाग, नंदा प्रयाग, कर्ण प्रयाग, रुद्र प्रयाग और देव प्रयाग। और ये जो, ये जो देव प्रयाग है यही संगम किस किस का है? भागीरथी और अलकनंदा का। अगला क्वेश्चन है आपका कि पृथ्वी का सबसे गहरा स्थल ये क्या है? तो देखिए वैसे तो काफ़ी बेसिक क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी काफ़ी बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, तो मैं आपको बता देती हूँ कि पृथ्वी का सबसे गहरा स्थल, डीपेस्ट प्लेस ऑन अर्थ, तो ये है आपका मैरियाना गर्त, जिसको हम मरीना ट्रेंच के नाम से भी जानते हैं। कहाँ पर देखने के लिए मिलेगा? पैसिफिक ओशन यानी कि पश्चिमी प्रशांत सागर में ये देखने के लिए आपको मिल जाएगा। और ये पृथ्वी का सबसे गहरा स्थान है। और जो मैरियाना गर्त है इस पर यूएसए का अधिकार आता है और इसकी गहराई ये लगभग ग्यारह हज़ार बाईस या फिर अप्रोक्स मैं वैल्यू बता रही हूँ आपको इतनी ये है। और इसको सबसे डीपेस्ट पॉइंट है, उस पॉइंट को हम जानते हैं चैलेंजर द्वीप के नाम से। अब ये आपका प्रशांत महासागर में है, तो जानिए प्रशांत महासागर जो है वो सबसे बड़ा महासागर है, यानी कि जो हमारे पास ओशियंस हैं उसमें से सबसे बड़ा ओशियन ये आपका पैसिफिक ओशियन है। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है? तो देखिए विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल, देखिए ऑप्शन जैसे यहाँ पर दिए हुए हैं तो उसके हिसाब से है सहारा, लेकिन आपसे बेसिकली अगर यहाँ पर ऑप्शन होता अंटार्कटिका, तो सबसे बड़ा जो मरुस्थल है वो बेसिकली आपका कौन सा है? अंटार्कटिका ही है। लेकिन ऑप्शन में अंटार्कटिका नहीं है तो आप टिक करेंगे सहारा। लेकिन अगर आपसे पूछे सबसे बड़ा ठंडा मरुस्थल तो कौन सा है? तो ये भी अंटार्कटिका है। अब देखिए आपने जैसे पृथ्वी देखी होगी गोल, बीच में आपके सारे कॉन्टिनेंट आते हैं, ऊपर की तरफ आपके यहाँ पर पोल्स हैं। यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा सबसे बड़ा रेगिस्तान जो कि ठंडा होता है, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें गर्म मरुस्थल की तो ये आता है आपका कौन सा? सहारा। तो दोनों चीज़ डिफरेंट होती है, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आप टिक लगाएंगे। अब यहाँ पर अंटार्कटिका नहीं है, क्वेश्चन में पूछा सबसे बड़ा मरुस्थल तो सही आंसर हो जाएगा सहारा। फिर आपका अगला क्वेश्चन आएगा कि भूगोल के लिए ज्योग्राफी का शब्द का प्रयोग ये किसने किया था सबसे पहले? तो ये किया था एरिटोस्थेनीस ने। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर सौर प्रणाली की खोज ये किसने की थी? तो देखिए सौर प्रणाली की खोज ये की गई थी किसके द्वारा? ये की थी तो सोलर सिस्टम की खोज ये की थी कोपरनिकस ने, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। सौरमंडल की बात करें अगर हम तो देखिए सौरमंडल में टोटल कितने प्लैनेट्स होते हैं, आपके आठ प्लैनेट आपको देखने के लिए मिलते हैं। सबसे छोटा ये है आपका मरकुरी और सबसे बड़ा तो ये आपका आता है जुपिटर। और एक था आपका पहले नौ प्लैनेट्स हुआ करते थे जिसका नाम था प्लूटो, लेकिन बाद में 2006 के बाद में इसको बौने ग्रह का दर्जा दे दिया गया और अब हमारे पास टोटल है आठ प्लैनेट्स। अगला क्वेश्चन है आपका, ग्वालियर का किला ये किसने बनवाया था? तो देखिए ग्वालियर का किले की अगर हम बात करें तो ये बनवाया था राजा मानसिंह तोमर ने। ऑप्शन नंबर जो सी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, एतमाउद्दौला का मकबरा ये आगरा में किसने बनवाया था? तो देखिए एतमाउद्दौला का मकबरा भारत का पहला ऐसा स्मारक है जिसका निर्माण ये पूरी तरह से संगमरमर से किया गया है और इसका निर्माण ये सोलह सौ बाईस से लेकर सोलह सौ अट्ठाईस के बीच में करवाया गया। किसके द्वारा? नूर जहाँ के द्वारा। ऑप्शन नंबर जो सी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। और नूर जहाँ ने इस मकबरे का निर्माण ये अपने पिता जिनका नाम था मिर्जा ग्यास बेग इनके लिए करवाया था। और ये बेसिकली जो है ये मकबरा यमुना नदी के एक पश्चिमी तट पर स्थित है और इसका जो गुंबद है वो फारसी वास्तुकला शैली में बनाया गया है। ठीक है, और किसकी याद में बनवाया? पिता की याद में, जिनका नाम था मिर्जा ग्यास बेग। किसने? नूरजहां ने बनवाया। और ये भारत का पहला ऐसा स्मारक था जिसका निर्माण ये पूरी तरह से संगमरमर से किया गया था। अगला क्वेश्चन है आपका, टिहरी जल विद्युत परिसर ये किस राज्य में स्थित है? तो देखिए टिहरी डैम की बात करें या टिहरी जल विद्युत परिसर की बात करें तो ये है आपका उत्तराखंड राज्य में। ऑप्शन नंबर जो डी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। अब देखिए जीके में जीके काफ़ी टफ तो नहीं होती, हाँ याद करने की चीज़ें काफ़ी होती हैं, लेकिन अगर आप कुछ ट्रिक्स याद रखेंगे तो आपको काफ़ी जल्दी से चीज़ें याद रह जाएंगी। अब अगर आपने टिहरी का नाम सुना होगा तो अगर आप उत्तराखंड जाओगे या आपने उत्तराखंड के बारे में पढ़ा होगा तो वहाँ पे टिहरी नाम से क्या है एक आपको देखने के लिए मिलेगा जिला। तो टिहरी नाम से जिला, तो टिहरी नाम का डैम हुआ, टिहरी नाम से जल विद्युत परिसर हुआ, तो सभी आपको कहाँ देखने के लिए मिलेंगे? ये देखने के लिए मिलेंगे आपको उत्तराखंड में। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर जो डी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में प्रथम रेलवे लाइन का निर्माण ये किन नगरों के बीच में हुआ है? तो देखिए भारत में पहली बार रेलवे लाइन का निर्माण ये बेसिकली हुआ है बम्बई से थाने के बीच में। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। कब हुआ? 16 अप्रैल को पहली बार जो है 1853 में ये जो ट्रेन चली थी, ठीक है, मुंबई से थाने के बीच में। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी ये इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। और उस टाइम पे जो हमारे वाइसराय थे वो कौन थे? वो थे लॉर्ड डलहौसी। अगला क्वेश्चन है आपका, राज्यों में राज्य के गवर्नर संविधान के अंतर्गत किसके प्रति अपने आचरण के लिए उत्तरदायी होता है? तो देखिए, राज्य के गवर्नर संविधान के अंतर्गत किसके प्रति अपने आचरण के लिए उत्तरदायी होते हैं? तो ये होते हैं राष्ट्रपति के लिए। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए, किसी भी राज्य का राज्यपाल ये भारत के राष्ट्रपति के प्रति जवाबदेह होता है। अनुच्छेद एक सौ तिरपन की बात करें तो उसमें लिखा हुआ है कि भारत के राज्य का एक राज्यपाल होगा, ठीक है। वही अगर हम बात करें आर्टिकल नंबर 154 की, तो इसके तहत राज्य की कार्यकारी शक्ति ये राज्यपाल में निहित होगी, ये भी लिखी गई है। तो दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल तो आपके लिए ये हो गए हैं। और आपको ध्यान रखना है कि अगर कोई भी कार्य राज्य में होता है राज्यपाल के द्वारा तो ये अकाउंटेबल होता है किसके लिए? तो वो होता है भारत के राष्ट्रपति के लिए। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। फिर आपका अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति की इच्छा तक ही पद पर बना रहता है? तो देखिए, राष्ट्रपति की इच्छा के वजह से ही अपने पद पर बने रहता है कौन? राज्य का राज्यपाल। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। कहने का मतलब ये है, अगर किसी राज्य का राज्यपाल है तो उसे जब मर्जी चाहे राष्ट्रपति उसके पद से हटा सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी ये आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें निर्वाचन आयुक्त की हुआ या फिर उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की हुआ या फिर लोकसभा अध्यक्ष की, तो ये इनका जो हटने का प्रोविज़न है ये सबका अलग अलग होता है। जैसे कि बात करें निर्वाचन आयुक्त की तो इसके लिए अलग प्रोसीजर है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की बात करें तो ये अलग है। लोकसभा के अध्यक्ष की बात करें तो इसका प्रोसीजर ये अलग होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, राज्यपाल के पद पर नियुक्ति की न्यूनतम उम्र सीमा ये कितनी होती है? तो देखिए, अगर राज्यपाल के पद पर आपको अपॉइंट होना है तो उसके लिए मिनिमम एज ये होनी चाहिए पैंतीस वर्ष। ऑप्शन नंबर जो बी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर आपके लिए सही हो जाएगा। और इसके अलावा कुछ और भी मतलब प्रोविजंस होते हैं, लाइक कि वो भारत का नागरिक होना चाहिए, उसकी आयु पैंतीस वर्ष की होनी चाहिए, तो ये ऐसी कुछ कंडीशंस होती हैं, ध्यान रखिएगा। और एटीन वर्ष से ऊपर का व्यक्ति ये वोटिंग कर सकता है। इक्कीस वर्ष की उम्र में आप पंचायत का चुनाव लड़ सकते हैं और पच्चीस वर्ष ये आपका चाहिए होता है किसमें, प्रधानमंत्री के लिए पच्चीस वर्ष की उम्र कम से कम होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची ये किस देश के संविधान से ली गई है? तो देखिए, समवर्ती सूची की बात करें तो ये ली गई है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए, हमने सूची के बारे में पहले भी डिस्कस किया आपके साथ में कि हमारे संविधान में जो है वो दी गई है बारह शेड्यूल, यानी कि बारह अनुसूचियाँ। उन बारह अनुसूची में जो सातवें नंबर की अनुसूची है उसमें तीन लिस्ट के बारे में जिक्र है, जो कि आपकी सेंटर की लिस्ट, स्टेट की लिस्ट और साथ ही में कंकरेंट लिस्ट, यानी कि केंद्र सूची, राज्य सूची और संघ सूची। तो इसमें जो केंद्र सूची है उसमें सिर्फ सब्जेक्ट पर जो भी उसके अंदर आते हैं तो उसमें कौन बना सकता है, सिर्फ सेंटर ही जो है वो लॉ वगैरह बना सकती है। स्टेट वाले में स्टेट बना सकते हैं, लेकिन कंकरेंट में जिसको समवर्ती सूची कहते हैं इसमें दोनों ही जो है वो बना सकती हैं अपने अपने लॉज, लेकिन प्रिवेल किसका होगा? ये होगा सेंटर का, ठीक है। तो समवर्ती सूची ये लिया किससे? ऑस्ट्रेलिया से। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो आप यहाँ पर याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है किसे? तो देखिए वित्तीय वर्ष की बात करें तो इसका जो टाइम पीरियड होता है वो होता है पूरे एक वर्ष का, और इसकी शुरुआत ये होती है एक अप्रैल से और ये चलता है इकतीस मार्च तक। तो एक अप्रैल से लेके इकतीस मार्च तक का जो टाइम पीरियड होता है ये होता है आपका वित्तीय वर्ष का, यानी कि फाइनेंशियल ईयर का। ऑप्शन नंबर बी ये आप यहाँ पर याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, the economics history of India के लेखक कौन है? तो देखिए the economics history of India के लेखक ये है रमेश चंद्र दत्त। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। अब देखिए इस बुक में बेसिकली है क्या, तो देखिए जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था उसकी शुरुआत से लेकर स्वतंत्रता तक तीस से अधिक वर्षों में भारत में उद्योग के विस्तार को ये बुक दर्शाती है और इसमें विकास की बाधाओं की जांच करती है, जिस हद तक उन्हें दूर किया जा सके उन्हें कैसे कर सकते हैं, इन सब के बारे में इस बुक में लिखा गया है। अगला क्वेश्चन है आपका, क्योटो प्रोटोकॉल ये किस वर्ष में अमल में आया था? तो देखिए अगर हम बात करें क्योटो प्रोटोकॉल की तो ये अस्तित्व में आया था दो हज़ार पाँच में। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए हालांकि उन्नीस सौ सत्तानवे में इसको अपनाया गया, लेकिन ये अमल में आया था या प्रभाव में आया था दो हज़ार पाँच में। क्योटो प्रोटोकॉल ये क्या होता है? तो देखिए क्योटो प्रोटोकॉल की बात करें तो एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसे ग्लोबल वार्मिंग द्वारा हो रहे जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत तथा चीन के बीच में सीमा बनाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? तो देखिए भारत और सीमा के बीच में जो सीमा बनती, सॉरी भारत और चीन के बीच में जो सीमा बनती है, जो रेखा बनती है, उसको हम जानते हैं किसके नाम से? मैकमोहन के नाम से। ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप यहाँ पर याद रखेंगे। ड्यूरेंट रेखा ये बेसिकली भारत और अफगानिस्तान या फिर कई बार ऑप्शन में पाकिस्तान और अफगानिस्तान आता है। रेड क्लिफ की बात करें तो ये भारत और पाकिस्तान के बीच में देखने के लिए मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन है आपका, वित्तीय वर्ष में सॉरी वित्तीय विश्व में प्रयुक्त पद एफडीआई में अक्षर एफ का अर्थ क्या होता है? तो देखिए एफडीआई की बात करें तो इसकी फुल फॉर्म होती है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तो आपसे पूछा है एफ का मतलब, तो इसका मतलब होता है फॉरेन। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो आप यहाँ पर याद रखेंगे। अब ये एफडीआई होता क्या है? तो देखिए किसी एक देश की कंपनी का दूसरे देश में किया गया निवेश ही वो प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कहलाता है। यानी कि अगर यहाँ की कोई कंपनी किसी और देश में जाके निवेश करती है, फिर भारत बाहर की कोई कंपनी भारत में आकर अगर इन्वेस्टमेंट करती है तो उसे कहते हैं फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा।
फिर है राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना किस महापुरुष के नाम पर है? तो देखिए अगर हम बात करें राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना तो ये है बेसिकली महात्मा गांधी जी के नाम के ऊपर। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। इसको हम बेसिकली जानते हैं मनरेगा के नाम से, जिसको हम महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के नाम से जानते हैं। पहले सिंपली नरेगा हुआ करता था, यानी कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी एक्ट, लेकिन बाद में उस टाइम के जो मनमोहन सिंह जी थे इन्होंने इसका नाम बदलकर महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम ये कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन है आपका, आधुनिक कंप्यूटर की खोज ये किस वर्ष हुई थी? तो देखिए आधुनिक कंप्यूटर की खोज ये हुई थी 1946 में बाई चार्ल्स बेबेज, जिनको हम जानते हैं जानते हैं फादर ऑफ कंप्यूटर के नाम से। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप यहाँ पर याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, इटर्नल इंडिया के लेखक कौन है? तो देखिए इंटरनल इंडिया के लेखक ये हैं इंदिरा गांधी। ऑप्शन नंबर जो ए है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू जी की बात करें तो इनके द्वारा लिखी गई बुक है द डिस्कवरी ऑफ इंडिया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा letter from the father to his daughter, ये भी इंपॉर्टेंट है। महात्मा गांधी जी की बात करें तो इनकी बायोग्राफी है, autobiography my experiment with truth काफ़ी इंस्पायरिंग है। और इसके अलावा हिंद स्वराज नाम से भी काफ़ी फेमस इनकी बुक है, ये भी आप याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में बैंकों का पहली बार राष्ट्रीयकरण यानी कि नेशनलाइजेशन ऑफ बैंक ये कब हुआ था? तो देखिए चौदह बैंकों का नेशनलाइजेशन ये हुआ था नाइनटीन ऑफ जुलाई 1969 में। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर है भारतीय मानव विज्ञान सर्वेक्षण की स्थापना ये किस वर्ष हुई थी? तो देखिए अगर हम बात करें किसकी, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की, sorry anthropological survey of India की, हाँ, तो इसकी शुरुआत या फिर आपके इसकी स्थापना ये हुई थी 1945 में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। अब देखिए एएसआई की स्थापना मैंने आपको बताई 1945 में इसकी स्थापना हुई थी और ये भारतीय जनसंख्या पर जैव सांस्कृतिक अनुसंधान करता है और ये बेसिकली संस्कृति मंत्रालय के अधीन में आता है और इसका मुख्यालय आपको देखने के लिए मिलेगा कोलकाता में। अगला क्वेश्चन है आपका, कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो देखिए कनाडा का राष्ट्रीय खेल ये है आइस हॉकी। तो ऑप्शन नंबर ए ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर एक गतावधि चेक ये क्या होता है, यानी कि पास पीरियड चेक इसको क्या कहते हैं? तो देखिए चेक जिसके जारी होने की तिथि से छः महीने पूरे हो गए होते हैं तो उसे ही कहा जाता है गतावधि चेक। तो ऑप्शन नंबर सी आप यहाँ पर याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण का मुख्यालय ये कहाँ पर स्थित है? तो देखिए अगर हम बात करें एन एच ए आई के हेडक्वार्टर की तो ये आपको देखने के लिए मिलेगा नई दिल्ली में। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। कोई पिंड जब तक विरामावस्था में ही बना रहेगा जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल कार्य नहीं करता, ये कथन किसका है? तो देखिए ये जो कथन है बेसिकली ये है न्यूटन का। देखिए आपने स्कूल टाइम में न्यूटन के लॉज पढ़े होंगे, ठीक है। न्यूटन ने अपने तीन लॉ दिए थे, उसमें जो पहला लॉ था उसने ये कहा था कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर वो रेस्ट की पोजीशन में, यानी कि वो अगर विराम अवस्था में बैठी है तो वो तब तक नहीं हिल सकती जब तक कि बाह्य फोर्स लगाकर आप उसको हिला नहीं सकते। और अगर कोई भी ऑब्जेक्ट अगर वो चल रही है, मोशन में है, तो आप उसको तब तक नहीं रोक सकते जब तक कि आप उसको कोई फोर्स लगा के, कोई अड़चन लगा के उसको रोक नहीं देते। यानी कि अगर कोई बॉडी है वो रनिंग मोशन में तो वो रनिंग में रहेगी अनटिल और अनलेस आप उसको रोके ना, और कोई अगर मोशन में है तो वो मोशन में तब तक रहेगी, सॉरी हाँ, अगर वो मोशन में है तो वो मोशन में ही रहेगी, और अगर वो रेस्ट में है तब तक वो रेस्ट में ही रहेगी। तो ये कथन कहा था किसने? न्यूटन ने, और यही इसका कहता है न्यूटन का पहला लॉ। तो ऑप्शन नंबर ए ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर न्यूटन के पहले नियम को और किस नाम से जानते हैं? तो देखिए इसको हम जड़त्व के नियम के नाम से भी जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो बी है ये भी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। जड़त्व का नियम भी यही है, मतलब जड़त्व मतलब बहुत ही एक तरीके से जिद्दी है, अगर रुका हूँ तो रुका ही रहूँगा और चल रहा हूँ तो चलता ही रहूँगा जब तक कि आप मुझे रोक ना दें, ठीक है। अब जैसे कभी होता है ना, आपने बॉल फेंकी तो वो चलती रहती है, लेकिन कुछ टाइम के समय आप, आप पे आके वो रुक जाती है। आप सोचते हैं वहाँ तो हमने कुछ नहीं लगाया, नहीं, वहाँ पे जो फ्रिक्शन लग रहा है ना ज़मीन की तरफ से, वो उस बॉल को रोक रहा है, ठीक है। तो हमेशा कोई भी अगर बॉडी चल रही है तो वो रुकेगी ज़रूर जब आप उस पर कोई भी फोर्स या फिर एक्शन लगाएंगे, ठीक है। तो इतनी चीज़ आपको ध्यान रहेगी। तो न्यूटन के पहले नियम को हम जड़त्व के नियम के नाम से भी जानते हैं, यानी कि लॉ ऑफ इनर्शिया के नाम से भी जानते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, चलती हुई बस जब अचानक ब्रेक लगाती है तो उसमें बैठे हुए या, यात्री जो है वो आगे की दिशा में गिरते हैं, इसको किसके द्वारा समझाया जा सकता है? तो इसको हम समझा सकते हैं न्यूटन के दूसरे नियम के अनुसार। ऑप्शन नंबर जो सी है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। सॉरी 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 न्यूटन का पहला नियम होगा यहाँ पर, ठीक है। जो मैंने अभी आपको बताया कि कोई भी बॉडी रुकी है तो वो रुकी ही रहेगी। इसमें बेस्ट एग्जांपल आप दे सकते हैं, जब अपने पेड़ के पास आप गए, आपने पेड़ को हिलाया, वो रेस्ट की पोजीशन में है, ठीक है। आपने जैसे ही पेड़ को हिलाया तो उसके ऊपर से पत्ते हुए या फिर आप कहीं फूल फ्रूट्स जो भी होते हैं तो वो गिरने लगते हैं। क्यों? क्योंकि आपने सिर्फ उस चीज़ को हिलाया, सिर्फ आपने उसकी पेड़ की टहनी को पकड़ कर हिलाया, लेकिन उसका जो रिएक्शन है वो उस तक नहीं जा रहा, वो अपनी रेस्ट की पोजीशन में जैसे आपने उसको हिलाया तो वो टूट कर नीचे गिर जाएंगे। ऐसे ही आप जब घर पे जो आपका पायदान होता है, डोर मैट होता है, जब आप उसको झाड़ते हो, सेम सिचुएशन तब होती है। और जब आप गाड़ी में बैठे होते हो या फिर आप बस में बैठे होते हो तो आप आगे की तरफ झुकते हो या फिर पीछे की तरफ झुकते हो, अकॉर्डिंग टू द कंडीशन. तो ये सब होता है किसकी वजह से? न्यूटन के पहले नियम की वजह से। ऑप्शन नंबर बी ये आप यहाँ पर याद रखेंगे।
अगला क्वेश्चन है आपका, रॉकेट ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो रॉकेट का सिद्धांत ये कार्य करता है न्यूटन के तीसरे नियम पर। ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप यहाँ पर याद रखेंगे। अब न्यूटन का तीसरा नियम क्या था? एक्शन रिएक्शन वाला, कि अगर आप कोई एक्शन करते हो तो उसका रिएक्शन आपको देखने के लिए ज़रूर मिलेगा। जैसे कि रॉकेट उड़ा ऊपर की तरफ, लेकिन उसने नीचे की तरफ भी कोई फोर्स लगाया है। ऐसे ही अगर आपने कभी देखा होगा कि आप जैसे पुल से या फिर किसी बस से उतरते हैं, बस से नहीं आप कहें कि हाँ नाव से, तो आपने जैसे बाहर पैर रखा तो वो नाव भी पीछे की तरफ जाएगी। सिंपल से एग्जाम्पल मैं स्कूल टाइम पे याद रखती थी कि बच्चे, मैंने किसी को मारा तो वो भी गुस्से में मुझे पलट कर मारेगा। तो ये होता है न्यूटन का एक्शन रिएक्शन लॉ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, न्यूनतम संभव तापमान ये कितना होता है? तो देखिए न्यूनतम संभव तापमान जिसको हम परम शून्य या फिर आप कहीं एब्सोल्यूट जीरो के नाम से जानते हैं, तो ये होता है आपका minus two seventy three degree Celsius. और इससे कम का तापमान ये संभव नहीं है, तो ध्यान रखिएगा सबसे कम संभव तापमान ये है आपका दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। तो ऑप्शन नंबर जो डी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर का तापक्रम 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट है, इसके बराबर आ, मतलब डिग्री सेंटीग्रेड में कितना होगा? तो देखिए ये आपको सिंपल फॉर्मूला याद रखना है, ये वाला सेल्सियस फ़ारेनहाइट और केल्विन में relation, C by F is equal to F is minus thirty two by nine is equal to K minus two seventy three upon five. अब आपको फ़ारेनहाइट में दे रखा है, केल्विन में चेंज करना, तो आपको इतना पोर्शन लगाना है। वैल्यूज आप कैसे पुट करोगे, C upon five is equal to F की जगह ninety eight point four minus thirty two upon nine. जब आप इसको सॉल्व करोगे तो इसका जो आंसर आएगा वो आपका आएगा थर्टी सिक्स पॉइंट एट नाइन। तो ऑप्शन नंबर जो बी है ये आप यहाँ पर याद रखेंगे। सॉल्व करके आप देख सकते हैं, नहीं होता तो आप मुझे नेक्स्ट वीडियोस में बताना, कमेंट सेक्शन में आपको सॉल्व करके इसको दिखा दूंगी। अगला क्वेश्चन है आपका, एक कण का द्रव्यमान ये m और संवेग p है, इसकी गतिज ऊर्जा ये क्या होगी? देखिए यहाँ पर थोड़ा आपको समझना पड़ेगा गतिज ऊर्जा के बारे में सबसे पहले। तो कोई भी अगर बॉडी एनर्जी में है, मोशन में है, तो उसमें जो एनर्जी होती है वो होती है काइनेटिक एनर्जी। फॉर्मूला इसका होता है kinetic energy is equal to half M V square. Mass है आपका m, मोमेंटम होता है आपका p, और मोमेंटम का फॉर्मूला ये होता है P is equal to M V. Science में मैं जब आपको साथ साइंस डिस्कस करूँगी तो आपको ये पूरे कॉन्सेप्ट डिटेल में बताऊंगी। अभी के लिए आप जानिए कि मोमेंटम क्या होता है। जैसे कि आपने कभी देखा होगा कि आप जैसे लॉन्ग जंप करते हो फिर भागते हो तो आपको कुछ दूर के लिए चलना पड़ता है, यानी कि मोमेंटम को गेन करना पड़ता है। जैसे आप बोलते हैं कि पढ़ाई करने से पहले थोड़ा मैं एनर्जी ले लेता हूँ ताकि फिर पढ़ाई मेरे से लॉन्ग टर्म के लिए हो, ठीक है। तो वैसे ही ये मोमेंटम का फॉर्मूला होता है एम वी. अब आपको निकालनी काइनेटिक एनर्जी, तो आप कैसे निकालेंगे? Kinetic energy is equal to half M V square. अब अगर आप ऊपर भी एम से मल्टीप्लाई कर दें, नीचे भी एम से मल्टीप्लाई कर दें, तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, क्योंकि आपने एम से मल्टीप्लाई करी, एम से डिवाइड करी। जब आप इसको काटोगे तो ये कट जाएगा बड़े आराम से।
अब थोड़ा रीअरेंज करिए इसको, half M square V square upon M. इसको अगर आप और सही से लिखना चाहो तो आप इसको लिख सकते हैं हाफ एम वी का होल स्क्वायर अपॉन एम, और ये क्या है, ये है आपका मोमेंटम। तो half P square upon M यानी कि P square by two M. तो ये इसका सही आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है आपका, वर्षा की बूंद का आकार ये गोलाकार किस कारण से होता है? तो ये पृष्ठ तनाव के कारण ये होता है गोला आकार, यानी कि सरफेस टेंशन की वजह से जो उसका आकार होता है वो हो जाता है गोलाकार। फिर है आईबीएम, ये क्या है? तो आईबीएम यानी कि इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, ये कंपनी है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो आप यहाँ पर याद रखेंगे। फिर सिंधु सभ्यता में वृहद स्नानागार ये कहाँ पाया गया? तो देखिए ये पाया गया था आपका कहाँ पर, मोहनजोदारो में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है ये आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए वर्तमान में तो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में आता है, लेकिन ध्यान रखिएगा ये जो एक ग्रेट बात था ये आपको कहाँ देखने के लिए मिला था, आईवीसी की साइट मोहनजोदारो में, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पाकालीन स्थल ये गुजरात में था? तो देखिए गुजरात में जो हड़प्पाकालीन सभ्यता में से एक स्थान था ये था आपका लोथल, जो कि आईवीसी का पोर्ट था। तो ऑप्शन नंबर जो डी है ये आप यहाँ पर याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर ये किसका प्रयोग करते थे? तो देखिए फर्स्ट जनरेशन के जो कंप्यूटर थे वो इस्तेमाल करते थे वैक्यूम ट्यूब का, और ये बहुत बड़े हुआ करते थे, मतलब एक कमरे के जितने कंप्यूटर हुआ करते थे। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर है बांग्लादेश की मुद्रा का क्या नाम है? तो देखिए बांग्लादेश की मुद्रा इसको हम जानते हैं टका के नाम से। ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, वेबसाइट के मेन पेज को क्या कहते हैं? तो देखिए वेबसाइट पर जब आप कोई भी विजिट करते हो तो उसका मेन पेज आता है उसको हम कहते हैं क्या, होम पेज। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए जब आप वेबसाइट खोलोगे W W W dot Ravi books P D F dot com तो आपको जो पहली चीज़ वहाँ पे दिखेगी, ठीक है, ये आपकी क्या होगी, इसी को कहते हैं हम क्या, होम पेज। तो होम पेज जब कोई यूज़र एक वेब ब्राउज़र खोलता है और उसमें एक वेबसाइट खोलता है तो फिर वेबसाइट के पहले पेज पर आ जाते हैं जिसको हम कहते हैं होम पेज। अगला क्वेश्चन है आपका, कंप्यूटर के मुख्य सिस्टम बोर्ड को क्या कहते हैं? तो देखिए कंप्यूटर का जो मुख्य सिस्टम बोर्ड होता है उसको हम कहते हैं मदरबोर्ड के नाम से, option number C. Computer printer किस प्रकार का डिवाइस है? तो देखिए कंप्यूटर प्रिंटर की बात करें तो एक आउटपुट डिवाइस है, हालांकि ये दोनों में भी रख सकते हैं हम, अगर प्रिंटर ये आपका स्कैनर भी होता है तो, क्योंकि आजकल क्या है ना कि कंप्यूटर जो प्रिंटर है वो ऐसे आने लगे, इसमें प्रिंट आउट भी होता है, स्कैनर भी होता है, काफ़ी सारे फंक्शंस वो एक साथ कर लेता है। तो जनरली अगर नॉर्मल प्रिंटर है तो वो एक आउटपुट की तरह कार्य करता है, क्योंकि आपने प्रिंटर से कुछ भी कमांड दी तो वो आपको उसकी जीरोक्स कॉपी निकाल के देगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी आप यहाँ पर याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर ये कौन सा था? तो ये था आपका हड़प्पा। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप यहाँ पर याद रखेंगे। इसीलिए जो है सबसे पुरानी सभ्यता जो थी आईवीसी, उसको हमने जाना था हड़प्पा कालीन सभ्यता के नाम से। ऑप्शन नंबर ए ये आप यहाँ पर याद रखेंगे कि भारत में खोजा गया सबसे पहला शहर ये था हड़प्पा। और 1921 में ब्रिटिश भारत के समय में पंजाब प्रांत में इसकी जो ये है खुदाई ये की गई थी। और किसने की थी? दयाराम साहनी ने की थी, रावी तट के किनारे ये आपको देखने के लिए मिला होगा, ठीक है। और अभी वर्तमान में ये पाकिस्तान के प्रांत में आता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है आपका, स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना ये किस वर्ष शुरू हुई? तो हुई थी एक दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में। ऑप्शन नंबर जो डी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। इस कार्यक्रम में बेसिकली जो महानगरीय क्षेत्र है उसमें बेरोजगारी और गरीबी को उत्पादन रोजगार तक पहुंच प्रदान करने के प्रयास में स्वरोजगार परियोजना के निर्माण या वेतन रोजगार के प्रावधान को प्रोत्साहित करता है। शुरुआत आपको बस ध्यान रखनी है, ये हुई थी 1997 में। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित है? अब देखिए आपको यहाँ पर चार डेज दिए हैं, आपको बताना है कौन सा इसमें से सही है। अब देखिए विश्व मानवाधिकार दिवस की एक दिसंबर को नहीं बल्कि दस दिसंबर को मनाते हैं। एक दिसंबर को हम मनाते हैं क्या? एड्स डे। विश्व स्वास्थ्य दिवस सत्रह अप्रैल को नहीं मनाते, ये हम मनाते हैं सात अप्रैल को। संयुक्त राष्ट्र दिवस ये बाईस को नहीं मनाते, हम मनाते हैं चौबीस अक्टूबर को। लेकिन साक्षरता दिवस की बात करें तो ये एक आठ सितंबर को बनता है, तो इसलिए ये आपका सही हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विश्व भर में 21 फरवरी को हम क्या मनाते हैं? तो देखिए 21 फरवरी की अगर हम बात करें तो इस दिन बनता है अंतर्राष्ट्रीय शहीद सॉरी अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो इस क्वेश्चन का आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर है आठ मार्च को क्या मनाते हैं? तो आठ मार्च को मनता है वुमेन्स डे, यानी कि महिला दिवस, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। तो ऑप्शन नंबर सी ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। थीम इसके लिए आप, इसके आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वो है digi all innovation and technology for gender equality. अगला क्वेश्चन है आपका, संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाते हैं? तो देखिए संयुक्त राष्ट्र दिवस की अगर हम बात करें तो ये मनाते हैं हर बार 24 अक्टूबर को। ऑप्शन नंबर डी ये आपका यहाँ पर सही होगा। और वर्तमान में जो उसके हेड है ये कौन है? ये है एंटोनियो गुतरेस, ये ध्यान रखिएगा। फाउंडेशन हुई थी 24 अक्टूबर 1945 में और हेडक्वार्टर तो ये है इसका न्यू यॉर्क में। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रस्तावना के अनुसार परम शक्ति किसके हाथों में है? तो देखिए प्रस्तावना के अनुसार अगर हम बात करें तो परम शक्ति ये है भारत की जनता के हाथ में, तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए जब आपने प्रस्तावना यानी कि प्रियम्बल देखा होगा तो उसमें आपने देखा होगा यहाँ पर लिखा होता है हम भारत के लोग, इंग्लिश में होता है कि we the people of India. तो इसीलिए हमने हमने खुद को ही अपना संविधान दिया है। तो यहाँ पे सुप्रीम कौन है? तो ये है जनता। ऑप्शन नंबर जो सी है वो आप यहाँ पर याद रखेंगे।
फिर है भारत का केंद्रीय मुद्रा जारी करने वाला बैंक ये कौन सा है? तो ये है आपका भारतीय रिजर्व बैंक। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो आप यहाँ पर याद रखेंगे। वर्तमान में गवर्नर है शक्तिकांत दास। फाउंडेशन हुई थी एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस में और जो हेडक्वार्टर है ये आपको देखने के लिए मिलेगा मुंबई महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन है आपका, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस ये किस दिन मनाते हैं? तो 21 जून को हम मनाते हैं अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। तो ऑप्शन नंबर डी ये आप ध्यान रखेंगे। और थीम आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो है वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग, यानी कि योग फॉर वसुधैव कुटुंबकम। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में योजना आयोग का गठन ये कब किया गया? तो देखिए योजना आयोग का गठन यानी कि प्लानिंग कमीशन का गठन ये 15 मार्च 1950 में किया गया। ऑप्शन नंबर ए ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसके बाद में अब ये हट चुका है और इसकी जगह पर आ गया है क्या? नीति आयोग। अब नीति आयोग के बारे में जो भी आपको पता है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, नासा का फुल फॉर्म क्या है? तो नासा कई बार डिस्कस कर चुकी है। फुल फॉर्म होता है National Aeronautics and Space Administration. Option number जो ए है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर एच टी टी पी की फुल फॉर्म तो ये होती है hyper text transfer protocol, option number A. RTGS की फुल फॉर्म तो ये है रियल टाइम ग्रोस सेटलमेंट। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। आरटीजीएस मतलब बेसिकली एक मनी ट्रांसफ़र मैकेनिज्म है जहाँ पर जो आपका फंड है वो एक बैंक से दूसरे बैंक में जा सकता है बहुत ही शॉर्टेस्ट टाइम में। मतलब ये फास्टेस्ट पॉसिबल एक मनी ट्रांसफ़र चैनल है, आप ध्यान रखेंगे। फुल फॉर्म होती है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। अगला क्वेश्चन है आपका, सिडबी का अर्थ क्या होता है? तो देखिए सिडबी का अर्थ होता है small industries development bank of India. तो ऑप्शन नंबर सी ये आप यहाँ पर याद रखेंगे। संविधान सभा के पहले अस्थायी अध्यक्ष तो ये थे अस्थायी अध्यक्ष Sachchidanand Sinha, option number D आप यहाँ पर याद रखेंगे। इसके बाद परमानेंट मेंबर या फिर आपके अध्यक्ष चेयरमैन ये बने थे राजेंद्र प्रसाद और ये बने थे ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में और सच्चिदानंद सिन्हा ये थे नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में। अगला क्वेश्चन है आपका, पेडोलॉजी किसका विज्ञान है? तो पेडोलॉजी ये विज्ञान है मृदा का। ऑप्शन नंबर जो डी है वो यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। फिर भारत रत्न सम्मान प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन थी? तो ये थी इंदिरा गांधी जिन्हें 1971 में भारत भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। Option number B. फिर है संविधान का कौन सा भाग नागरिकता के प्रावधान से संबंधित है? तो देखिए अगर हम बात करें नागरिकता के प्रावधान से तो ये संबंधित है आपका भाग नंबर दो। ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपका यहाँ पर सही होगा। भाग तीन में फंडामेंटल राइट, भाग चार में डीपीएसपी और भाग पाँच में आपका लिखा हुआ है यूनियन के बारे में। तो नागरिकता यानी कि सिटीजनशिप, तो ये आपका भाग नंबर दो यानी कि ऑप्शन नंबर ए।
फिर भारत का संविधान दिवस कब मनाया गया? तो संविधान दिवस की बात करें तो ये मनाया 26 नवंबर को। ऑप्शन नंबर सी ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान ये बनकर तैयार हुआ था, लेकिन लागू ये हुआ था 26 जनवरी 1950 को, ठीक है। तो 26 नवंबर के दिन को ही हमने मनाना शुरू किया संविधान दिवस के रूप में। फिर अर्थशास्त्र किसकी रचना थी? तो देखिए अर्थशास्त्र की अगर हम बात करें तो ये रचना है किसकी? चाणक्य की। ऑप्शन नंबर सी ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। चाणक्य को हम कौटिल्य के नाम से भी जानते हैं, ये भी आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला ये कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है जमशेदपुर में। ऑप्शन नंबर ए ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए 1950 में देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने इस प्रयोगशाला का उद्घाटन किया था। फिर टर्मिनेटर के नाम से किसे जानते हैं? तो टर्मिनेटर के रूप में हम जानते हैं क्रिकेटर हरभजन सिंह को। ऑप्शन नंबर ए ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, ईरानी कप का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? तो देखिए ईरानी कप की अगर हम बात करें तो ये घरेलू क्रिकेट टूर्नामेंट होता है क्रिकेट का। ऑप्शन नंबर बी ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए ईरानी कप की बात करें तो ये क्रिकेट से जुड़ा हुआ है और बीसीसीआई के द्वारा 1960 में इसकी शुरुआत की गई थी। रेस्ट ऑफ इंडिया ने ईरानी कप का खिताब भी जीता है 2023 में, ये भी आप ध्यान रखेंगे। और किसको हराया है? सौराष्ट्र टीम को हराया है। अगला क्वेश्चन है आपका, पोलो खेल का प्रचलन ये भारत के किस राज्य में हुआ? तो देखिए पोलो की अगर हम बात करें तो भारत के मणिपुर में आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से आप करंट का एक चीज़ याद रखेंगे कि अभी केंद्रीय मंत्री जो हैं गृह मंत्री अमित शाह, इन्होंने मणिपुर के इम्फाल पूर्वी जिले के मर्जिंग पोलो कॉम्प्लेक्स में एक पोलो खिलाड़ी की 120 फीट ऊंची प्रतिमा का भी अनावरण किया गया है। और मणिपुर को हम खेल के जन्मस्थान के रूप में भी जानते हैं और बेसिकली पोलो खेल का प्रचलन ये आपको भारत के मणिपुर से देखने के लिए मिलेगा। अगला क्वेश्चन है आपका, शतरंज खेल का जन्मदाता देश कौन सा है? तो देखिए शतरंज जो खेल है इसका जन्मदाता ये कौन सा देश है? तो ये है भारत। ऑप्शन नंबर जो डी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर चिपको आंदोलन से जुड़े व्यक्ति का नाम, तो चिपको आंदोलन से जो व्यक्ति जुड़े हुए हैं इनका नाम था सुंदरलाल बहुगुणा। हालांकि इनकी अभी डेथ हो चुकी है 2021 में। ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए ये इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। फिर किस राष्ट्रीय उद्यान में शेरों को सुरक्षित रखा गया है? तो देखिए अगर हम बात करें एशियाटिक लायंस की तो ये सेफ है गिर राष्ट्रीय उद्यान में, जो आपको देखने के लिए मिलेगा कहाँ पर? गुजरात में। लेकिन इसके अलावा भी एक और जो है राष्ट्रीय पार्क या फिर आपके नेशनल पार्क, इसके बनने की घोषणा ये प्रस्तावित की गई है, जिसका नाम है बरदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जो कि होगा second home for the Asiatic lions. तो ऑप्शन नंबर ए अभी तक आप इसको ध्यान रखेंगे।
अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किसे सैयद वंश का अंतिम शासक ये माना जाता है? तो देखिए अगर हम बात करें सैयद वंश के अंतिम शासक की तो ये कौन है? तो इनका नाम है Alauddin Alam Shah. Option number C ये आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए उन्नीस सौ, सॉरी, चौदह सौ इक्यावन में दिल्ली सल्तनत से बहलोल खान लोदी को छोड़ दिया और अंतिम स्थान पर ये चले गए थे। वो नाइनटीन सेवन, फोर्टीन सेवेंटी एट में अपनी मृत्यु के समय तक वहीं रहे थे, ध्यान रखिएगा। और उन्होंने अपनी इच्छा के अनुसार इस दिल्ली सल्तनत को उन्हें दे दिया था। अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय संविधान की निम्नलिखित विशेषताओं में से कौन सी यूएसए से ली गई है? तो देखिए यूएसए से लिए गए हैं क्या? मौलिक अधिकार, ऑप्शन नंबर बी। इसके अलावा विधि का शासन तो ये लिया है ब्रिटेन से, प्रस्तावना की भाषा तो ये ली है आपकी ऑस्ट्रेलिया से। ऑप्शन नंबर जो बी है आपका ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, हॉकी का जादूगर ये किसे कहते हैं? देखिए हॉकी के जादूगर इसके नाम से जानते हैं हम किसको? मेजर ध्यानचंद जी को। ऑप्शन नंबर जो बी है ये आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। इनकी स्टोरी भी काफ़ी इंस्पायरिंग है। इनके समय पे हॉकी में काफ़ी सारे गोल्ड मेडल हमने ओलंपिक्स में जीते थे। और इसके अलावा जो अभी राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है इनको हम रीनेम कर दिया गया किसके नाम पर? मेजर ध्यानचंद जी के नाम पर। और हर साल उनतीस अगस्त को हम मनाते हैं क्या? स्पोर्ट्स डे, किनके जन्म दिवस के रूप में? तो ये भी इन्हीं के जन्म दिवस के रूप में। अगला क्वेश्चन है आपका, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव ये किसने प्रस्तुत किया? तो देखिए तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में जो उद्देश्य प्रस्ताव है ये पारित किया था किसने? जवाहरलाल नेहरू ने, जो कि हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री थे। तो ऑप्शन नंबर सी ये आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। देखिए बेसिकली इन्होंने ये जो उद्देश्य प्रस्ताव दिया था ये संविधान के निर्माण के लिए सटीक दर्शन और मार्गदर्शन सिद्धांत प्रदान किए गए थे और भारत में भारत में जो भारत की प्रस्तावना है ये इसका आधार भी बना था। और ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि भारत की प्रस्तावना जो है ये आ, इसकी जो शक्ति है कि किसके अंदर नहीं थे, तो ये हमारे अंदर यानी कि भारत के लोगों के अंदर। अगला क्वेश्चन है आपका, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो देखिए यूएसए का राष्ट्रीय खेल तो ये है इनका बेसबॉल। ऑप्शन नंबर जो बी है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए ये थे आपके हंड्रेड टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया है। होपफुली वीडियो आपको पसंद आया होगा और ऐसे ही मैं आपके लिए डिस्कस करूँगी सभी क्वेश्चंस को। हालांकि धीरे धीरे जो है लेवल आपका बढ़ेगा। स्टार्टिंग में जो है मैंने क्वेश्चंस थोड़े मॉडरेट लेवल के रखे हैं, लेकिन सभी क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो वैसे वैसे जो लेवल है क्वेश्चंस का वो भी अप होगा। तो घबराना नहीं है, सभी को ध्यान से पढ़ना है, सभी वीडियोस को आपको ध्यान से लगाना है। लिंक ऑलरेडी मैं आपको इसकी जो है डिस्क्रिप्शन में देती चलूँगी। अलग से जो प्लेलिस्ट है वो आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर देखने के लिए मिल जाएगी। अब मैं आपसे पूछती हूँ टेस्ट के दो क्वेश्चन जिसके आंसर्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। तो पहला आपके लिए क्वेश्चन बनता है कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा ये किसे कहते हैं? तो आंसर आप कमेंट सेक्शन में दोगे। और अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद ये भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है? तो इसका आंसर भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। तो आज के लिए इतना ही है। Thank you so much and have a good day and wish you all the very best.